बच्चों स्टैप्स का पालन करके घर बनाना सीखे एक तिर्ची रेखा खीजना विप्रीत दिशा में एक और तिर्ची रेखा खीजे बच्चों सुनिश्चित करें कि दो तिर्ची रेखाओं के शीर्ष किनारे एक दूसरे को छू रही है तिर्ची रेखाओं के स्पर्ष किनारे से एक सीधी रेखा खीजना सीधी रेखा के अंत में नीचे की और इशारा करते हुए एक तिर्ची रेखा खीजे रेखा की लंबाई समानांतर दिशा में तिर्ची रेखा के समान होनी चाहिए अब दो समानांतर तिर्ची रेखाओं को मिलाईए देखिए बच्चों आपने घर के लिए छट बनाई है आपके द्वारा खीची गई पहली तिर्ची रेखा के किनारे को छूते हुए एक सीधी रेखा खीजे दूसरी तिर्ची रेखा के किनारों को स्पर्श करते हुए एक समानातर सीधी रेखा खीचे छत के किनारों को स्पर्ष करते हुए एक सीधी रेखा खीचे खीची गई सभी सीधी रेखाएं समान लंबाई में होनी चाहिए तल पर एक नई क्षैतिच सीधी रेखा खीच कर सीधी रेखा से जोड़िए चलो अब दर्वाजा खीचते हैं बीच में एक आयताकार बॉक्स बनाएं और इसे ख्षैतिच रेखा के किनारे तक बढ़ाएं तो हमें अपने घर के लिए खिड़की चाहिए दीवारों में वर्ग का आकार बनाएं बच्चों अब आपका घर तैयार है आप इसे अपनी इच्छानुसार रन सकते हैं मेरे चानल किट्टू टीवी को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें देखने के लिए धन्यवाद और शुब काम नाएं झानल किट्या झाल, के लिए सेल दूज करें रसक्राइब को लाइक, आपका जए नाएं लक्षन ऑपका रखका बनाएं झाल झाल